हिमाचल प्रदेश की इस झील में छिपा है बेशुमार खजाना, जानिए क्या है इसका रहस्य। हिमाचल प्रदेश की kamrunag jhil के भीतर कई रहस्य छिपे हैं। इस झील के बारे में कई कहानियां बताई जाती हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस झील में अरबों खरबों रुपयों का खजाना छिपा है। बताया जाता है कि इस खजाने को कोई भी निकालने की कोशिश नहीं करता है। हिमाचल प्रदेश की खूबसूरती लोगों को अपनी ओर आकर्षित करती। यहाँ के पहाड़, पर्वत और बर्फीली वादियाँ पर्यटकों को अपनी ओर खींचती हैं। हिमाचल प्रदेश में प्रकृति सुंदरता के साथ ही कई रहस्यमयी जगहें भी हैं। भारतीय सांस्कृतिक इतिहास व ऐतिहासिक दृष्टि से इस जगह का बड़ा योगदान है। हिमाचल प्रदेश में कई ऐसी जगह हैं जिनका सीधा संबंध महाभारत काल से है। यहाँ पर कई ऐसे मंदिर और झीलें हैं जिनके रहस्यों का आज तक पता नहीं चल पाया है। इन जगहों में हिमाचल प्रदेश की kamrunag jhil भी शामिल है। इस झील से जुड़ी रहस्यमयी बातें जानकर आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे। हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले से करीब इक्यावन किलोमीटर दूर करसोग घाटी में kamrunag jhil स्थित है। घाटी के देवता kamrunag के नाम पर यह झील है। बताया जाता है कि इस रहस्यमय झील के अंदर अरबों खरबों का खजाना छिपा है। इस खजाने को अभी तक निकाला नहीं गया है। झील के भीतर इतनी अधिक मात्रा में सोने और चांदी के बर्तन हैं जिसका अंदाजा भी नहीं लगाया जा सकता है। लोग बहुत लंबे समय से सोने और चांदी से महंगी से महंगी प्रतिमाओं को यहाँ अर्पण करते आ रहे हैं। इसकी वजह से kamrunag jhil के भीतर बेशुमार दौलत इकट्ठी हो गई है। स्थानीय लोग बताते हैं कि चोरों ने कई बार इस झील से खजाने को चोरी करने की कोशिश की, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली। सबसे हैरानी वाली बात यह है कि झील में बेशुमार खजाना होने के बावजूद भी यहाँ पर कोई सुरक्षा व्यवस्था नहीं है। लोगों का मानना है कि झील की रक्षा स्वयं kamrunag देवता करते हैं। इस झील का संबंध महाभारत काल से है। पांडुपुत्र भीम ने इसका निर्माण कराया था। इस झील के पास एक मंदिर स्थित है जहां पर दूर-दूर से लोग पूजा अर्चना के लिए आते हैं। बताया जाता है कि मनोकामना पूरी होने पर भक्त इस मंदिर के पास स्थित kamrunag jhil में हीरे और जवाहरात डालते हैं। इसके साथ ही इस झील में महिलाएं सोने और चांदी के जेवर भी चढ़ाती हैं। इस जगह पर जून के महीने में एक बड़ा मेला लगता है। मान्यता यह है कि चौदह और पंद्रह जून को बाबा kamrunag स्वयं अपना दर्शन देते हैं। यहाँ पानी के नीचे दिखता है खजाना। नाग के डर से कोई चुराने का साहस नहीं करता। मान्यता यह है कि kamrunag jhil में सोना, चांदी और रुपए पैसे चढ़ाने की यह परंपरा सदियों पुरानी है। श्रद्धालु यहाँ अपनी मुरादें पूरी होने के बाद अपनी आस्था के अनुसार सोने चांदी का चढ़ावा चढ़ाते हैं। बता दें कि समुद्र तल से 9000 फुट की ऊंचाई पर स्थित यह झील में अरबों का खजाना है, जो कि पानी से बिल्कुल साफ झलकता है। लेकिन सुरक्षा की बात की जाए तो इसके लिए किसी भी तरह की कोई भी सुरक्षा व्यवस्था नहीं की गई है। मान्यता यह है कि इसकी रखवाली खुद kamrunag देवता करते हैं। झील में पड़े खजाने की सुरक्षा स्वयं kamrunag देवता करते हैं। कहा जाता है कि एक बार एक आदमी ने झील से खजाने को चुराने का प्रयास किया। इसके लिए उसने झील के मुहाने पर छेद करके सारा पानी निकालने का प्रयास किया। कहा जाता है कि इस प्रयास में उसकी जान ही चली गई। इसके अलावा एक बार एक चोर ने झील से खजाने की चोरी का प्रयास किया, बाद में वह पकड़ा गया। कहा जाता है कि इस घटना के बाद उसकी आंखें पूर्ण रूप से खराब हो गई। पौराणिक मान्यता यह भी है कि इस झील में पड़ा खजाना पांडवों की संपत्ति है, जिसे उन्होंने kamrunag देवता को समर्पित कर दिया था। कहा जाता है कि एक बार मंडी में अंग्रेज अधिकारी ने सोचा कि झील में फेंके जाने वाले खजाने का प्रयोग क्यों न राज्य की जरूरतों पर किया जाए। इसके लिए वह झील से खजाने को निकलवाने के लिए निकला। कई लोगों ने उसे समझाने का प्रयास किया, लेकिन उसने स्थानीय राजा से भी राज्य की तरक्की की बात करके झील से खजाने को निकलवाने के लिए मना लिया। कहा जाता है कि जैसे ही वह kamrunag के लिए निकला तो जोर की बारिश शुरू हो गई, जिसके चलते उस अंग्रेज अधिकारी को रास्ते में ही रुकना पड़ा। बताया जाता है कि अपने निवास के दौरान उसने स्थानीय फल खाया, जिसे खाने से उसकी तबीयत नासाज हो गई। इसके बाद उनकी तबीयत में लगातार गिरावट होती रही। हार कर अंग्रेज अधिकारी वापस इंग्लैंड लौट गया। पौराणिक मान्यता के अनुसार महाभारत का युद्ध जीतने के बाद पांडव रत्न यश, जिन्हें महाभारत युद्ध के दौरान श्री कृष्ण ने अपनी रथ की पताका से टांग दिया था, को एक पिटारी में लेकर हिमालय की ओर लेकर जा रहे थे। जब वह नलसर पहुंचे तब उन्हें एक आवाज सुनाई दी, जिसने उनसे उस पिटारी को एकांत स्थान पर ले जाने का निवेदन किया। इसके बाद वह उसे कमरू घाटी लेकर गए। वहां एक भेड़ पालक को देखकर रत्न यश इतना प्रभावित हुआ कि उसने वहीं रुकने का निवेदन किया। रत्न यश के kamrunag में रुकने के पीछे यह कथा मिलती है कि वह उसी क्षेत्र में जन्मा था। उसने पांडवों और उस भेड़ चालक को बताया कि त्रेता युग में उसका जन्म इसी स्थान पर हुआ था। उसे जन्म देने वाली नारी नागों की पूजा करती थी। उसने उसके गर्भ से नौ पुत्रों के साथ जन्म लिया था। रत्न यक्ष ने बताया कि उनकी मां उन्हें एक पिटारे में रखती थी, लेकिन एक दिन उनके घर आई एक अतिथि महिला के हाथ से यह पिटारा गिर गया और सभी सांप के बच्चे आग में गिर गए। लेकिन रत्न यक्ष अपनी जान बचाने के प्रयास में झील के किनारे छिप गए। बाद में उनकी माता ने उन्हें ढूंढ निकाला और उनका नाम kamrunag रख दिया। उन्होंने बताया कि वही इस जन्म में रत्न यक्ष राजा के रूप में जन्मे। इस झील में स्थित बाबा kamrunag का मंदिर भक्तों के बीच मुख्य आकर्षण का केंद्र है।
भक्त यहाँ अपनी सामर्थ्य के अनुसार सोना चढ़ाते हैं। मान्यता है कि बाबा kamrunag को सोना चांदी चढ़ाने से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। इसके लिए लोग रुपए और जेवर झील में डालते हैं। लोगों की बाबा kamrunag में अटूट श्रद्धा है। सदियों से यह परंपरा चली आ रही है। इसी वजह से जानकारों के अनुसार ये झील अरबों का खजाना समेटे हुए एक रहस्य से भरी हुई है। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। जय बाबा kamrunag.